क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं थर्टीएथ अप्रैल का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी हमारे UPSC upsc के अलावा जो स्टेट पीसी एग्जामिनेशन है उनके लिए। और आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है, आज के जो Topics हैं ना, ये काफ़ी अलग हैं, रेगुलरली न्यूज़ में नहीं रहते हैं, इसलिए ये वाला पूरा सेशन देखना ढंग से, ताकि एक एक चीज़ यहाँ पे समझ समझ में आए। देखिए, पहला geography से Earthquake in Assam, ठीक, इंपॉर्टेंट है। पूरा अर्थक्वेक यहाँ पे आज ऑपरेशन कर देंगे अर्थक्वेक का, ठीक है, एक एक चीज़। इसके बाद जो है Supply Chain Resilience initiative, ये international relations से है। और Supply Chain मतलब जैसे कि मान लीजिए आप हीरे जवाहरात गुजरात में बनते हैं, लेकिन उसके जो कच्चे हीरे हैं, रॉ मटेरियल जो है, वो कहाँ से आता है? साउथ अफ्रीका से आता है। तो ये पूरी Supply Chain है, ठीक। अब ये Supply Chain बिगड़े नहीं, इसके लिए जो है आपका जय जय ने initiative लिया है international relation. जय क्या है बताऊंगा विस्तार से अभी, गुत्थी है, सुलझाएंगे इसे आज। और संविधान का अनुच्छेद दो दो सौ तेईस के अंतर्गत जो है एक्टिंग यानी कि कार्यवाहक चीफ जस्टिस, मुख्य न्यायाधीश जो है आपका कलकत्ता का चुना गया है, ठीक। कौन चुनेगा? प्रेसिडेंट। और Project Pyrasol, इससे कुछ समझ में आ रहा है क्या चीज़ है? नहीं समझ में आ रहा है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और Large Area Certification scheme, इससे कुछ समझ में आ रहा है कि क्या चीज़ से संबंधित है भाई? Large Area Certification काहे का सर्टिफिकेशन है, नहीं समझ में आ रहा है, इंपॉर्टेंट हो जाता है इसीलिए, ठीक। आज के बड़े अच्छे Topics हैं। और आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दें कि UPSC 2021 और EPFO 2020 का हमारा कंप्लीट Paid Group चल रहा है। और इसके अलावा कंप्लीट Paid Group में आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाता है, स्टडी मटेरियल भी मिल जाता है, one to one discussion, doubt सारे कुछ क्लियर किया जाता है। यहाँ पर आप चाहें तो कंप्लीट Paid Group ले सकते हैं, ये सिंगल स्टॉप डेस्टिनेशन होता है। इसके अलावा आप सिर्फ टेस्ट सीरीज का भी Paid Group ज्वाइन कर सकते हैं। आपको इन सिर्फ दो नंबर पर कॉल करना है, eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। देखिए, अगला जो हमारा पहला जो टॉपिक है वो है Earthquake in Assam, ठीक। अब ये पिक्चर देखिए क्या हुआ है कि अभी 6.4 मैग्नीट्यूड का मैग्नीट्यूड का जो है तीव्रता का अर्थक्वेक आया। अब देखिए, अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए दो तीन स्केल होते हैं। एक होता है रिक्टर स्केल, ठीक है, ये पहला वैल्यू एडिशन है, और दूसरा होता है मरकाली स्केल, ठीक, और तीसरा होता है मॉडिफाइड मरकाली स्केल, वो छोड़िए। तो देखिए यहाँ पे क्या है, मैग्नीट्यूड या फिर तीव्रता की जहाँ बात आती है वहाँ पे रिक्टर है, और मरकाली में जो है आई आखिरी में जुड़ा हुआ, तो इसलिए ये इंटेंसिटी को वो करता है, ठीक। ये कितनी एनर्जी रिलीज हुई इसको देखता है, और मरकाली इंटेंसिटी वाला जो है कितना डिस्ट्रक्शन हुआ उसके हिसाब से होता है, ठीक। सिंपल सा एक डिफरेंस यहाँ पे खत्म हो गया। ये आपका, अब देखिए ये मैप है आपका उत्तर पूर्वी भारत का। इसमें एक बहुत ही बड़ी जो है ऐसी मिस्टेक है जो ज़्यादातर लोग करते हैं। आसाम की यहाँ बात हो रही है, आसाम में अर्थक्वेक आया है। आसाम के देखिए जो वो है कैपिटल क्या बता रखी है, गुवाहाटी। बल्कि आसाम की कैपिटल गुवाहाटी नहीं है, दिसपुर है, ठीक, दिसपुर जो है एक सबर्ब है, सब अर्बन का शॉर्ट फॉर्म सबर्ब है गुवाहाटी का, लेकिन कैपिटल दिसपुर ही है, गुवाहाटी नहीं है आसाम की कैपिटल। समझ में आ गया? बाकी सब देख लिए, मेघालय की शिलोंग, त्रिपुरा की अगरतला। अगरतला के डीएम साहब थे जो अभी एक शादी में घुस के जो है दूल्हे से पूछा तो बता तेरा नाम क्या है, तू लॉकडाउन का उल्लंघन करेगा, निकल, ठीक, सस्पेंड हो गए हैं बेचारे। और ऐजवाल जो है आपका ये मिजोरम के है, मणिपुर का इम्फाल, कोहिमा जो है नागालैंड की, और आपकी अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर है, सिक्किम की गंगटोक है, ठीक। तो ये हो गया। और अच्छा बताइए, उत्तर पूर्वी भारत से कौन सी ऐसी दो रेखाएं हैं जो कर्क रेखा से होके गुजरती हैं? ठीक, आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से गुजरती हैं, बताइए कौन से दो स्टेट हैं ऐसे, ठीक। और जो पहला हमारा देखिए मुख्य बिंदु यहाँ पे जो समझ लेते हैं, जो ट्रिमर आए, एक पहले तो एक होता है ट्रिमर आता है जो मेन जो है आपका अर्थक्वेक, चलो अर्थक्वेक के पहले समझ लेते हैं। ये आपका अर्थ हो गई, अर्थ की सरफेस हो गई, ये क्रस्ट है, ठीक, जो सबसे ऊपरी सरफेस होती है। और ये आपका फोकस हो गया जहाँ से जो है कई सारे जो रॉक्स के में क्या होता है कि आपका जो है वो ऊपर नीचे कंप्रेशन और इन सब की वजह से उसमें एनर्जी एक्यूमुलेट होती है। तो फिर एक टाइम ऐसा आता है कि जब थ्रेशोल्ड पार हो जाता है तो वो फिर अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आने की कोशिश करता है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि एनर्जी रिलीज़ होती है। तो फोकस वो है जहाँ से रिलीज़ हुई, और इसके जस्ट ऊपर जो है अगर आप जाओगे वर्टिकली और बॉडी मतलब जो अर्थ की सरफेस पर जाओगे तो वो एरिया कहलाता है एपी सेंटर, ठीक, और सेंटर कहलाता है। और जो ये सारी वेव्स ऐसे जा रही हैं, ये पी वेव्स होती हैं, इनको बॉडी वेव्स भी बोलते हैं। बॉडी वेव्स दो तरीके की होती हैं, पी वेव और एस वेव्स। पी वेव्स जो है फुल फॉर्म है प्राइमरी, यानी प्राथमिक वेव होती है, ये पहले सिस्मोग्राफ पे जो आ जाती है सिस्मोग्राम पे, इसलिए जो है इसको प्राइमरी वेव्स बोला जाता है। ये तीनों ही माध्यम से जा सकती है आपका सॉलिड, लिक्विड और इलास्टिक, ठीक, प्लास्टिक भी बोल सकते हैं, सॉलिड, लिक्विड और सेमी सॉलिड भी बोल सकते हैं, ठीक। सो आपका जो सरफेस बॉडी वेव में जो दूसरी है सेकेंडरी वेव जो है वो जो है आपका लिक्विड उससे नहीं निकल सकती है, सिर्फ सॉलिड उससे निकलती है, ठीक है। और तीसरी उसके बाद जो है बॉडी वेव्स भी होती है। अब जो यहाँ पे जब पहुँच जाता है तो ये जो है बॉडी पे भी जो सिस्मिक वेव चलती हैं तो ये दो तरीके की होती है, एक होती है रैले वेव्स, एक एक चीज़ पूरी सब हो जाएगी यहीं पे, बस पूरा इसको देख लो। और दूसरी होती है लव वेव्स। देखो सबसे खतरनाक इस दुनिया में लव होता है, तो इसलिए अगर पूछा जाए कि पीएसएलआर में से सबसे जो है खतरनाक वेव कौन सी है तो वो लव वेव्स है, ठीक। समझ ऐसे तो याद रहेगा ना कि लव दुनिया में सबसे खतरनाक चीज़ है, ठीक। और उसकी वजह से जो है अर्थक्वेक में जो सिस्मिक वेव्स हैं उसमें सबसे खतरनाक कौन सी लव है। अब देखो रैले वेव्स जो है ये बॉडी वेव्स दोनों ही हैं। रैले वेव अगर आप साइड से देखोगे तो ये ऊपर नीचे ऐसे चलती है, ठीक, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे वर्टिकल और ये डाउन साइड ऊपर नीचे। लेकिन आप अगर जो है साइड से देख रहे थे, इसको यहाँ पे दिखा रहा था, अगर आप ऊपर से देखोगे बर्ड आई व्यू, मतलब ऊपर से छत से देख रहे हो नीचे, तो ये ऐसे चलती है सांप की तरह, ठीक, तो ये भी सांप भी खतरनाक होता है। तो ये ज़्यादा डिस्ट्रक्शन फैला, तो आपने दरारें देखी होंगी ना कई सारी, वो लव वेव्स की वजह से ही होती हैं। तो और ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होता है ज़मीन पर, सरफेस पर, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जो है आपके लिए जो हो गए जो कॉन्सेप्ट वाली। अब ये देखिए, एक तो मेन ट्रिमर आता है, ठीक, और उसके बाद आफ्टर शॉक शॉक आते हैं। इसका एपी सेंटर जो था, जो मैंने आपको बताया, वो ढेकुलिया जुली टाउन है सोनितपुर में, वहाँ पे माना गया है। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने जो है इसने बताया प्राइमरी अर्थक्वेक था। इसका एपी सेंटर अक्षांश और दीक्षांश बताए गए हैं, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। देखिए यहाँ पे भी स्टेट कैपिटल गुवाहाटी लिखा हुआ है, गलत है ये, ठीक है। फोकल जो डेप्थ है आपकी इसकी सत्रह किलोमीटर। फोकल डेप्थ मतलब ये फोकस जो था ना, फोकस जो था ये ऐसे करके, तो ये डेप्थ मतलब ये बता रहे सत्रह किलोमीटर थी, समझ में आ गई बात। और इसमें आगे भी बताया जा रहा है कि यहाँ पे हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट पे जो है ये आया है। अब देखो एक चीज़ समझ लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तिब्बतियन पैलेट प्लेट्यू, ठीक, साइड से देख रहे हैं, तिब्बतियन प्लेटू हो गया। इसके बाद आता है I T C Z, I T C Z S Z, ठीक है, सूचर जोन, कन्वर्जन जोन होगा, I T C Z ही होगा, नहीं नहीं सूचर जोन होगा, ठीक, I T S S Z होगा। सूचर का मतलब होता है स्टिचेस लगाना, ऐसे सिलाई कर देना, ठीक। तो तिब्बतियन प्लेटू ये हो गया, फिर बीच में I T C Z है जहां पर दो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, ठीक, एक इंडियन प्लेट है और दूसरा यूरेशियन प्लेट है। तो यूरेशियन प्लेट ऐसे बढ़ रही है, इंडियन प्लेट ऐसे बढ़ रही है, तो यहाँ पे जो है ये मिल रही है, यहाँ पे इसको I T S Z बोलते हैं, सुचर जोन। इसके बाद आपका जो है, अब क्योंकि क्या हिमालय जो हमारे बने हैं वो जो है रेंजेस हैं, तीन कॉर्डिलेराज हैं समझना, एक तो हिमाद्री है, फिर दूसरा हिमाचल है और तीसरा शिवालिक है। एक एक चीज़ समझ रहे हो, अगर पसंद आ रहा हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, लाइक जरूर तुरंत बटन तो डलो से, ठीक। देखो यहाँ पे क्या है कि I T S G जब आप हो गया, इसके बाद आपका पहली बार जब ये बढ़ना स्टार्ट हुआ, ठीक, तो पहला कौन सा बना, हिमाद्री बना। अगर आप इसके नॉर्थ में देखो कि नॉर्थ है साउथ है, ठीक, तो ये सब काराकोरम माउंटेन्स और इधर बने हैं, ठीक। यहाँ पे क्या बना आपका, यहाँ पे हिमालय बन गया। फिर इसके बाद जो है आपका ये हिमाचल बन गया, हिमाचल और लेसर हिमालयाज बोला जाता है। और उसके बाद जो है शिवालिक बना, और शिवालिक के बाद जो है ये आपका हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट आता है, ठीक। यहाँ पे आपका जो है ये इसको जो है मेन सेंट्रल थ्रस्ट बोलते हैं, ठीक। उसके बाद आपका जो है हिमाचल वाला है ये, यहाँ पे इसको बोलते हैं मेन बाउंड्री थ्रस्ट, और फिर शिवालिक आ गया, शिवालिक के बाद में हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट, ठीक। तो ये क्या है कि इधर ये मूवमेंट हो रहा था तो एक साथ नहीं हुआ, पहले ये बड़ा है, फिर ये बना, फिर ये बना, ये सबसे छोटा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट आया, तो मैंने कहा आपको बता दूं। फॉल्ट क्या होता है, देखिए फॉल्ट से संबंधित जो है मैंने यहाँ पिक्चर चिपकाई है, उससे समझने में आसानी हो जाएगी। तीन तरीके के फॉल्ट होते हैं, आपका जो है देखिए ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है, नीचे खिसक गया, देख रहे हो ये ऐसे, तो ये जो है आपका ये नॉर्मल फॉल्ट है। रिवर्स फॉल्ट क्या है कि एक दूसरे की तरफ आ, मतलब इसमें क्या है कि आप अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, इसमें क्या है सेम डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, तो ये इसके ऊपर चढ़ गया, ठीक। और अगर साइड वेज मतलब खिसक जाए तो उसको स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट बोला जाता है, ठीक है। तो ये छोटा सा यहाँ पे फॉल्ट मैंने बता दिया। देखिए geography में क्या होता है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, ठीक, हर चीज़ नहीं इमेजिन कर पाओगे पहली बार में, तो यू हैव टू एक बार आपको देखना पड़ेगा। इसी तरीके से आर्ट एंड कल्चर में भी आपको याद नहीं होता तो आपको उस चीज़ों को देखना पड़ेगा, तब आपको याद होगा, ठीक। तो ये यहाँ पे इन्होंने बताया था। और यहाँ पे ये भी कहा है कि आसाम वाला जो एरिया है वो आपका सिस्मिक हैजार्ड जोन फोर में आ जाता है, जो कि मतलब यहाँ अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आने के चांस है। इससे रिलेटेड मैंने एक यहाँ पे डायग्राम जोड़ा है, दिखेगा कि नहीं दिखेगा? दिख जाएगा भाई। देखिए इंडिया में चार सिस्मिक जोन है, ठीक, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, पांचवा है। जैसे जैसे आप बढ़ रहे हो वैसे वैसे जो है इसकी जो इंटेंसिटी बढ़, मतलब वो ज़्यादा खतरनाक होता जा रहा है। तो देखो जो रेड है ये अभी आसाम में आया ना, ये हाई सिस्मिक जोन में है। दिल्ली वाला एरिया भी इसमें आता है आपका, और ये देखिए हाई सिस्मिक जोन ये सारे, ठीक। गुजरात का भी आता है, मोटा मोटा याद रखिएगा इसको, ठीक। और उसके बाद जो है धीरे जो टू जो है सबसे लीस्ट सिस्मिक है, जो कि मतलब ये वाला एरिया है, देख रहे हो, ये मतलब मेन जो है आपका कॉन्टिनेंट का एरिया है, तो यहाँ पे कम होता है। ये किसने बताया ये जोन? ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बताया है, 1935 में सिस्मिक जोन बनाए थे, कलर कोडेड। कौन बताया है? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ये कहाँ पे स्थित है ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है, ठीक। तो ये वाली चीज़ हो गई। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट मैंने आप लोग को पूरा अभी यहाँ पे कर दिया एक्सप्लेन। भूटान और बर्मीज और कोपली फॉल्ट, वॉल्ट, फॉल्ट क्या होता है अभी बता दिया। यूनाइटेड स्टेट्स का जियोलॉजिकल सर्वे हुआ है, उसमें फॉल्ट को बताया गया फ्रैक्चर होता है, और उस फ्रैक्चर देखो क्या है कि टेक्टोनिक तरीके से भी होता है, रॉक्स जो है आपस में जो है कहीं पे एक तरीके से समझ लो आपस में उसमें वो लग रही है, फोर्स लग रही है, जैसे टेक्टोनिक कोलाइडिंग बाउंड्री है अगर तो आपस में लग रही है, हो सकता है अपोजिट डायरेक्शन में लग रही हो, कुछ भी हो रहा हो, तो रॉक के अंदर जो एनर्जी होती है धीरे धीरे जो कंप्रेशन की वजह से या फिर एक्सपेंशन की वजह से वो वो जो है इकट्ठा होती रहती है, और फिर एक समय ऐसा आता है कि थ्रेशोल्ड ज़्यादा हो जाती है तो वो वहाँ से जो है टूट जाता है, सिस्मिक अर्थक्वेक आ जाता है, ये मैंने आपको पहले बताया। ये होती सारी चीज़ें कहाँ पे? फॉल्ट्स पे होती है, जहाँ पे फ्रैक्चर टाइप का होता है वहीं पे सारी चीज़ें ये होती हैं। ये आप किसने बताया? यूनाइटेड स्टेट जियोलॉजिकल सर्वे ने बताया है। अर्थक्वेक जो है ये फॉल्ट से ही होता है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ये सब एंगल पे चल सकता है, ये सारी चीज़ें हैं। वाई इज एरिया ये क्यों मतलब इसमें भूकंपीय रूप से अस्थिर क्यों है? क्योंकि देखिए एक तो टेक्टोनिक स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, फॉल्ट लाइन बहुत ज़्यादा है, जैसे मैंने आपको बताया हिमालयन वाले पे, ठीक। और अर्थक्वेक जो है क्या है, स्ट्रेस जो है रिलीज कर देता है एक साथ, ठीक। तो ये बहुत सारे टाइम पे मतलब बहुत ज़्यादा टाइम से यहाँ पे रॉक्स जो हैं उनमें एनर्जी भरी हुई है, वो निकल रही है।
अर्थक्वेक के आप देखिए यहाँ पे डेफिनेशन समझ लेते हैं। अर्थक्वेक मैंने वैसे आपको बता दिया है, इसको ट्रिमर, ट्रेम्बलर, क्वैक ये सब भी बोलते हैं। कम कम ये जो है भूकंप भी बोला जाता है हिंदी में। शेकिंग है, अर्थ जो है शेक होने लगता है और रिलीज होती है एनर्जी की एकदम से लिथोस्फीयर में होता है। ये दो तरीके का होता है, बॉडी वेव, सरफेस वेव, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। पी वेव ये आपका सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में जाता है। ये सेकेंडरी वेव जो है ये सिर्फ जो और सिर्फ सॉलिड में जाता है, ठीक। और ये जो है आपका कुछ ये शेडो जोन बनाता है, मतलब ये नहीं पाए जाते हैं। ये एस वेव पी वेव्स की वजह से क्या है कि हमें अर्थ का इंटरनल स्ट्रक्चर भी समझ में आया क्या है। जैसे सबसे ऊपर क्रस्ट है, फिर आपका मेंटल है, फिर आपका कोर है, ठीक। कोर में भी दो टाइप के हैं, समझिए, इनर कोर और आउटर कोर। आउटर कोर जो है लिक्विड है, इसीलिए जब यहाँ से देखिए एस वेव चली, मान लीजिए यहाँ से अर्थक्वेक चालू हुआ था, तो एस वेव जो है इसके अंदर नहीं जा पाई क्योंकि ये लिक्विड है, लिक्विड में पास नहीं हो पाती है, ऐसे ध्यान रखिएगा। ये ऐसे यहाँ तक निकल गई, इसी तरीके से ये यहाँ से ऐसे निकल गई। तो ये पूरा जो जोन होता है 143 के आसपास से 143 तक, ये जो है आपका एस वेव शेडो जोन है, मतलब यहाँ पे कोई एस वेव पाई नहीं आती। इसी तरीके से क्या है कि जब पी वेव्स जाती हैं, पी वेव्स इसके थ्रू हो तो जाती हैं पार लिक्विड, लेकिन रिफ्रैक्शन की वजह से क्या है कि वो सिर्फ इतने एरिया में, इतने एरिया में, और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे यहाँ से इतने एरिया में जो है शेडो जोन होता है, बाकी में पाई जाती है। तो इससे क्या हुआ कि हमें भी पता चला अच्छा लिक्विड एस वेव जो है लिक्विड से पार नहीं हो पाती, समझना। और इसका मतलब यहाँ पे जो है ये पार हो रही, तो आउटर कोर जो है वो लिक्विड है। तो इंटरनल स्ट्रक्चर हमें पता चल गया अर्थ का। ये बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है ये सिस्मिक वेव्स का, ठीक। हम खोद तो पाएंगे नहीं भाई कितना ज़्यादा किलोमीटर है अंदर। और अर्थक्वेक किस किस वजह से होता है, टेक्टोनिक की वजह से होता है, ठीक, जो बाउंड्री वाउंड्री मैंने बताया, वॉल्केनिक की वजह से होता है, बिफोर और आफ्टर जब इरप्शन होने वाला होता है वॉल्केन में, तो उसकी वजह से जो है वहाँ पे थरथराती है, तो उसकी वजह से भी अर्थक्वेक आ जाता है, कोलैप्स भी हो जाएगा। कई सारी कोयले वाली माइंस होती हैं, उसके अंदर जो है कोलैप्स हो जाती है जो उसकी छत है, तो उसके भी हो जाता है। अच्छा बताइए, रैट होल माइनिंग आप लोगों ने नाम सुना होगा, रैट होल माइनिंग ये कोयले से संबंधित है, ठीक। ये भारत के किस राज्य में पाई जाती है ये बताइए। और एक्सप्लोजन अर्थक्वेक वही मतलब न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हो जाता, दिखाते हैं ना, पूरी धरती थरथरा जाती है, तो वो उस वो, वो भी एक टाइप है अर्थक्वेक के होने का, ठीक। तो ये आर्टिफिशियल है, बाकी कोलैप्स और ये सब जो है नेचुरल होते हैं, ठीक। वॉल्केनिक भी नेचुरल है, कोई इंसान तो नहीं कर, नहीं कर पा रहा। तो इसी के साथ में काफ़ी बड़ा टॉपिक था, लेकिन इसमें देखो हमने क्या क्या कवर किया, अर्थक्वेक कवर किया, हिमालयन रेंजेस कवर किए, ठीक, कौन कौन से फॉल्ट होते हैं, कैसी सिस्मिक वेव्स हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर बताता है, कितने सारी चीज़ें एक साथ। अभी टाइम हो रहा है कितना, पंद्रह मिनट के करीब हो रहा है। ये अगर आप खुद पढ़ने बैठोगे तो मैं आपको बता रहा हूँ ढाई से तीन घंटा मिनिमम लगेगा, जब आपको पता हो कि इस कहाँ कहाँ से पढ़ना है।
ठीक, तो ये सिग्निफिकेंस है, इसको पढ़ा करिए अच्छे से। रोज़ सुबह छः बजे जो है आप लोग के लिए आधे घंटे में कंप्लीट करने की मैं कोशिश करता हूँ। आप चाहे वन पॉइंट फाइव एक्स पे लगा लो, बीस मिनट में खत्म हो जाएगा, लेकिन इतनी सारी नॉलेज जो है आपको आपका कम से कम पाँच छः घंटा जो है बचा देगा। आधे घंटे में आप कवर कर सकते हो और प्रीलिम्स में दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला जो टॉपिक है वो है हमारा Supply Chain Resilience initiative. देखो क्या है कि जय जय मैंने बोला था क्या चीज़ है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया। ठीक, जय जो है ये गुत्थी अब सुलझ चुकी है। ये यहाँ के ट्रेड मिनिस्टर आए और इन्होंने कहा कि हम जो है Supply Chain Resilience जो है मतलब लचीलापन initiative करेंगे। लचीलापन इसलिए कि मतलब कैसी भी कोविड जैसे आज के टाइम पे आ गया तो उसकी वजह से सप्लाई चेन बिगड़ गई है। ठीक, तो हम ऐसे बनाएंगे कि चाहे इस तरीके कोई भी पेंडेमिक आ जाए तब भी आपूर्ति जो चेन है वो खत्म, मतलब उसको कोई दिक्कत ना हो, वैसे ही चलता रहे। ठीक, जैसे मैंने आप लोग बताया था गुजरात में मान लीजिए कि जो है जेम्स एंड ज्वेलरी की जो है पूरी इंडस्ट्री है, लेकिन कच्चा माल जो इसका होता है डायमंड एमरी कहाँ से आता है, साउथ अफ्रीका से आता है। तो ये एक सप्लाई चेन है पूरी, ठीक, ये ज्वेलरी की। इसी तरीके से और भी हो सकती हैं, आपका जो है खाने की भी हो, मतलब खाने पीने के सामान की भी हो सकती हैं। ठीक, कहीं पे राइस बन रहा है कहीं जा रहा है, या फिर कोई और इलेक्ट्रॉनिक का सामान हो गया, तो ये सप्लाई चेन में आता है ये सारी चीज़ें। ठीक, इसमें लॉजिस्टिक्स लगता है, मतलब वो ट्रक और ट्रेड वाला पूरी चीज़ें ट्रेड का है। तो यहाँ पे ये जो जय है जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, इन लोगों ने मिलकर ये Supply Chain Resilience initiative बनाया ताकि कोविड जैसा भी आगे भी कोई चीज़ भी आ जाए तब भी सप्लाई चेन ना रुके। ठीक, मैन्युफैक्चरिंग बेस जो है यहाँ पे इंडिया ने बुलाया इनको, जापान और ऑस्ट्रेलिया को आओ यहाँ पे बनाओ, मेड इन इंडिया वाली चीज़ है। और डिपेंडेबल, मतलब एक तरीके से ये कंट्री जो है रिलायबल डिपेंडेबल सप्लाई, मतलब कि चाहे कुछ भी हो चलता रहे। ये सारे पीयूष गोयल, ये सारे जो है मिनिस्टर्स थे। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है काफ़ी जो लोगों की लाइफ, आजीविका ये सब इफेक्ट हुई है, सप्लाई चेन भी इफेक्ट हुई है, सही बात है। और इसको आपूर्ति श्रृंखला बोलते हैं हिंदी में। और मिनिस्टर ने कहा है कि हम हमने ये नोट किया है, काफ़ी लोग जो है इसमें प्रभावित हुए हैं और हम ये चाहते हैं कि कंसल्टेशन बढ़े ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान के बीच में और मैनेजमेंट कॉन्टिन्यूटी प्लान बना रहे हैं ताकि सप्लाई चेन में कोई डिसरप्शन ना हो। ठीक, इन्होंने दो चीज़ों पे जो है ध्यान देने की बात करी है। एक तो ये है कि डिजिटल technology का यूज़ करो, ठीक, और दूसरा ये है कि जो डाइवर्सिफिकेशन है, हम लोग सिर्फ एक दो चीज़ों में ट्रेड ना करें या फिर इन्वेस्टमेंट ना करें एक दूसरे कंट्री में, हम इसका डाइवर्सिफिकेशन करें, हम विविधीकरण करें, ताकि मान लीजिए कोई आप मतलब जैसे ये कहते हैं ना कि आपको एक सिर्फ जैसे कोई आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आपसे रिलेटेड एक एग्जांपल बताता हूँ, आप सिर्फ polity के ज्ञाता ना बनो, आपको कोई या फिर आप कोई economy के ज्ञाता ना बनो, आपको अगर पार करना है तो आपको सारे सब्जेक्ट में, चाहे economy, geography, environment, अब science हो गया आपका, आपका history हो गया, सब में आपको एबो एवरेज आना चाहिए। किसी एक सब्जेक्ट में आप जो है महा मतलब महारथी बन के आप इस एग्ज़ाम को या फिर किसी एग्ज़ाम को नहीं पूरा कर सकते, क्लियर नहीं कर सकते। तो आप डाइवर्सिफिकेशन ही तो कर रहे हो, हर उसमें आप एबो एवरेज कर रहे हो। मान लीजिए आप एग्जाम में कुछ ऐसे polity क्वेश्चन आ गए जो आप मतलब सिर्फ polity आप जो है महारथी थे और एग्जाम में polity के ऐसे क्वेश्चन आ गए जो आप भी ना कर पाए, तो बाकी में तो आपका बंटाधार हो गया। तो इसलिए जो है विविधीकरण जो होना जरूरी है कि आप जो है उस कैसी भी सिचुएशन आए आप जो है पार हो जाए आपकी नैया, ये वाली बात है, ठीक। तो ये वही उन्होंने बोला है कि आपका जो है इन्वेस्टमेंट प्रमोशन करेंगे, बायर सेलर मैचिंग होगा, मतलब जो है विविधीकरण करके डाइवर्सिफिकेशन करके Supply चेन में आसानी से किया जा सकता है। लॉन्ग टर्म तक कोई मतलब प्रेडिक्टेबिलिटी भी होगी, क्या क्या चीज़ें होने वाली, चाहे जैसे ही पेंडेमिक वेंडेमिक आए कोई दिक्कत नहीं होगी। मिनिस्ट्री ने कहा है कि एक साल में तो कम से कम हम लोग को मिलना ही चाहिए। और बिजनेस और अकेडमिया जो मतलब पढ़ने वाले लोग हैं और जो बिजनेस कर रहे हैं उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसमें। ऑफिशियल जो है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक मिले उसको फॉरवर्ड लेके जाना है। इसका उद्देश्य देखिए यही है कि एक ऐसी साइकिल बनानी है ताकि हम Supply चेन को बेहतर बना सकें, इसको मजबूत बना सकें, सस्टेनेबल यानी कि स्थायी बना सकें, सतत बना सकें, बैलेंस्ड यानी संतुलित, इंक्लूसिव यानी समावेशी ग्रोथ हो सके पूरे रीजन में। ठीक, समझ में आ गया। ये इंपॉर्टेंट है, अगर पूछता है तो आपको जय यास नाम से याद हो जाएगा कि जो है आपका एस सी आर आई वाली स्कीम में कौन कौन सी कंट्रीज है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया। किससे संबंधित है आपका जो है Supply चेन से। अगला जो हमारा टॉपिक है आर्टिकल नंबर 223 ऑफ Constitution. इसमें क्या हुआ है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने कलकत्ता के ये राजेश जो है इनको अपॉइंट किया गया है। सीनियर मोस्ट जजेस थे, जज थे ये कलकत्ता हाई कोर्ट के, तो इनको कार्यवाहक, ध्यान रखना कार्यवाहक यानी कि acting chief justice of chief justice of high court Calcutta बनाया गया है। प्रेसिडेंट ने बनाया, आर्टिकल नंबर 223 के अंतर्गत बनाया है, 29 अप्रैल को ये हो गया है। ठीक, इफेक्ट से अब ये आ जाएंगे। समझ में आ गया। अपॉइंट कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट कर रहा है। आर्टिकल 223 किसको बना रहा है? कार्यवाहक चीफ जस्टिस बना रहा है। कार्यवाहक मतलब एक्टिंग, जब तक कोई जो है वैकेंसी या फिर किसी कारणवश नहीं है तब तक कार्यवाहक काम करता है। ठीक, रिटायरमेंट इन भाई साहब का हो रहा था जिनका नाम बहुत ही छोटा है, श्री जस्टिस थोटा हिल, थोटा ठिल और भास्करन और नायर और राधाकृष्णन। प्लीज़ मुझे माफ़ करिएगा अगर मैं सही से बोल पाया नहीं बोल पाया हूँ तो। और एक्टिंग मतलब कार्यवाहक जो है मुख्य न्यायाधीश की जो उन्होंने अपॉइंटमेंट करी है। और ये कब जो है कार्यवाहक को किया जाता है? आर्टिकल 223 में क्या लिखा हुआ है? जब वैकेंसी हो हाई कोर्ट में, कोई वो किसी कारण से एब्सेंट हो, मतलब मौजूद ना हो, अपनी ड्यूटी का निर्वहन ना कर पा रहे हो, तब जो है प्रेसिडेंट जो है वो ला सकता है कार्यवाहक चीफ जस्टिस। हाई कोर्ट के देखिए संबंधित हमारे जो है आर्टिकल 214 से 237 के बीच में दे रखा है।
अनुच्छेद जो है हमारे भारतीय संविधान में। और ये हाईएस्ट अथॉरिटी होता है किसी स्टेट में जो आपका जस्टिस से संबंधित, कोर्ट से संबंधित। 214 जो अनुच्छेद है वो डील करता है कि हर स्टेट में हाई कोर्ट होना चाहिए। अभी बताइए कितने हाई कोर्ट हैं भारत में? 25 है, ठीक, 25 ही ना, कंफर्म करके बताइए। और कौन से स्टेट में नहीं है ये याद रखना, क्योंकि आपसे बोलेगा बताओ इन फला फला में से कौन से स्टेट में नहीं है, वही पूछेगा। हाई कोर्ट में जो है चीफ जस्टिस होता है और अदर जजेस होते हैं जो जिसको कि प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। और इसमें मैंने आप लोगों को पीछे कॉलेजियम सिस्टम पूरा बताया था, आप लोग जो है उसको रिवाइज जरूर कर लेना आज। और कोई भी फिक्स लिमिट नहीं है कितने नंबर ऑफ जजेस होंगे, कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ जजेस हो सकते हैं हाई कोर्ट में, ये as per the necessity appoint किए जाते हैं। और आपका सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद में क्या हुआ, साथ ही संवैधानिक संशोधन के बाद में कि हाई कोर्ट ये नहीं कि हर एक स्टेट का अलग ही अलग हो। आज के टाइम पे अगर आप देखो तो एक हाई कोर्ट पे कई सारे स्टेट के जो हाई को मतलब कवर करता है वो, ठीक। ये सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद हो गया था ये। और आर्टिकल नंबर 241 जो है पार्लियामेंट को ये पावर देता है कि वो किसी हाई कोर्ट, किसी यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित जो प्रदेश है उस क्षेत्र है उसके लिए भी जो हाई कोर्ट बना सकता है। जैसे कि आपका कौन हो गया, दिल्ली के लिए, ठीक, दिल्ली के लिए आप दिल्ली का हाई कोर्ट अपना है ना, और ये डिक्लेयर कर सकता है high court for the purpose, और किसी भी कोर्ट को हाई कोर्ट बना सकता है पार्लियामेंट। ये किसमें दे रखा है, आर्टिकल नंबर 241 में। पार्लियामेंट किसी यूनियन टेरिटरी के लिए हाई कोर्ट बना सकता है, पार्लियामेंट किसी कोर्ट को भी हाई कोर्ट का दर्जा दे सकता है, ठीक। polity संबंधित ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। आगे चलते हैं, पैरासोल प्रोजेक्ट। सिंपल सी चीज़ है, एक सोलर ड्रायर ड्रायर बनाया जा रहा है, सोलर स्लज। अब देखो क्या है, अर्बन एरियाज में काफ़ी जो है कूड़ा कचरा, अपशिष्ट वेस्ट, ये सब कुछ होता है, लेकिन इसमें ऑर्गेनिक वेस्ट जो है, ऑर्गेनिक मतलब किसी जीवित चीज़ से, चाहे वो प्लांट हो या फिर चिकन मुर्गा, ये सब चीज़ों से जो वेस्ट होता है, ठीक, जो कि बायोडिग्रेडेबल है। और ऑर्गेनिक किसे बोला जाता है, जिसकी जो संरचना है वो कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन से बनी हो, सी एच एन ओ से, तो उस, उस वाले अपशिष्ट को, ठीक, आपका सोलर स्लज, स्लज क्या होता है, वो पानी, थिक पानी टाइप का, गंदगी टाइप का होता है ना, और कीचड़ जिसे बोल देते हैं, उसको स्लज है, उसको सोलर स्लज ड्रायर और पायरोलिसिस पायलट, ठीक। तो इस पायरोलिसिस का फुल मतलब क्या होता है, मतलब बिना ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन के बिना आपको कंबशन करना, ठीक। तो उसकी वजह से जो है क्या होता है कि आग नहीं लगती, बस वो धीरे धीरे वो जलता रहता है, वो गर्म होता रहता है, ठीक। तो ये भी एक तरीके से जो अपशिष्ट है, जो वेस्ट है, उसको ट्रीट करने का, उसको कलेक्ट करके ट्रीट करने का एक जो है साइंटिफिक तरीका है। तो यहाँ पे इसका फाउंडेशन स्टोन अभी रखा गया है चेन्नई में के जो ये डायरेक्टर थे सी एस I R और central leather research institute Chennai, इन्होंने इसका जो है फाउंडेशन स्टोन अभी रखा है। ये चीज़ बताई जा रही है अर्बन एरियाज के अब से solid waste manage, organic waste management उन सारी चीज़ों के लिए।
जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, समझ में आया? और इसमें देखिए जर्मनी का काफ़ी रोल है। ये एक जो पायलट प्रोजेक्ट है ये Indo German Project Pyrasol जो लॉन्च हुआ था, इसकी वजह से ऑर्गेनिक वेस्ट को बायोचार बनाते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बायोचार से हम जो है कई सारी चीज़ें, मतलब जैविक जो है चारकोल बना रहे हो आप, कोल बना लेते हो, ठीक, उसको उसको भी बना सकते हो। साथ ही साथ आप एनर्जी भी प्रोवाइड करोगे स्मार्ट सिटीज़ में। स्मार्ट सिटीज़ आपको बताया सौ के करीब बनाई गई थी। यूपी में अच्छा बताइए कितने लोग हैं यूपी के जो लोग हैं, यूपी में जो है कौन कौन से जो सिटी है उनको स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है। Project Pyrasol है, इसमें इंडो जर्मन दोनों लोग मिलकर कर रहे हैं। इसको अवार्ड किया गया था सी एस आई आर आपका सी एल आर आई, ठीक, ये आपका क्या है सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि चेन्नई में है और Indo German science and technology centre में हुआ है। इसमें देखिए वही है आपका फाइबरस ऑर्गेनिक वेस्ट जो होता है फाइबर वाला। अब फाइबर वाला ही समझ लो जैसे कि आपका जो है जैसे आप ये हो गया फाइबर्स, जैसे कि आपका गाजर हो गया, ये सारी चीज़ें होती है ना, इसमें फाइबर होता है। जो ऑर्गेनिक वेस्ट जो होगा और सीवेज जो स्लज होगा उसको हाइजीनिक तरीके से हाई वैल्यूएबल बायोचार बना लेंगे, एनर्जी रिकवरी करेंगे। कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन यानी कि कार्बन जो उत्सर्जित हो रहा था उसको हम रोक लेंगे, ठीक। बायोचार बना रहे हो तो कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन कर रहे हो ना, उत्सर्जन नहीं होने दे रहे हो, एनर्जी का रिकवरी हो गया और इन्वायरमेंटल मतलब पर्यावरण वातावरण का भी जो है इम्प्रूवमेंट करोगे। तो ये आपका Indo German science and technology centre है। इसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, आपका जर्मनी वाले भी इन्वॉल्व हैं, ठीक है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट आपका दोस्त हो गया, department of science and technology, ये सारे सारे हैं। इसका उद्देश्य देखिए वही है पैरासोल। ये रिपोर्ट एक प्रोग्राम बनाया गया, इसका नाम क्या है, पैरासोल स्मार्ट सिटी एकीकृत एनर्जी सप्लाई, ठीक। एक ही जगह से एनर्जी सप्लाई होगी, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन होगा, कार्बन वो बायोचार बना दे रहे हैं ना, चारकोल, ठीक। जैविक आपने सुना होगा यार ये लकड़ी वाला कोल बनाया है इन्होंने, ठीक, लकड़ी मतलब ये जो है इसके जला के इन्होंने वेस्ट से कोल बना लिया है, तो वो काफ़ी उसमें धुआं भी जो है कम होता है और इसमें कार्बन भी सिक्वेस्ट्रेशन होगा। अर्बन ऑर्गेनिक वेस्ट ट्रीटमेंट होगा, सोलर स्लज से ड्राई हो, ड्राई मतलब ड्राई कर सकते हो, सूखा कर सकते हो उसे, और ये लोग जो है इससे इसमें संबंधित हैं। प्रोजेक्ट का फोकस देखिए यही है कि अच्छे से भैया संग्रह करो, कलेक्शन करो, उपचार करो, ट्रीटमेंट करो और निपटान करो, मतलब कि डिस्पोजल करो। स्मार्ट सिटीज़ को जो है और ज़्यादा सतत विकास यहाँ पे हो सके, अर्बन सेंटर को एक तरीके का एकीकृत और इंटरेक्टिव अप्रोच दो, ठीक है। पैरासोल प्रोजेक्ट जो है ये काफ़ी सिंपल रोबस्ट प्रोसेसिंग टेक्निक है, मतलब आसान जो है प्रसंस्करण तकनीक है, जो कि अर्बन का जो अपशिष्ट होता है उसको सिनर्जेटिक मैनर में अच्छे से इम्प्रूव, मतलब सैनिटेशन, गंदगी वंदगी बिना फैलाए, और वेस्ट को जो है कई अच्छे ऐसे प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट कर देता है जिससे कि हमारा कार्बन वातावरण जो है आपका मतलब स्वच्छ रहता है, कार्बन फुटप्रिंट हमारा स्मार्ट सिटी का कम होता है। कार्बन फुटप्रिंट क्या होता है कि आप मान लीजिए कि कोई काम करने के लिए कितना कार्बन का उत्सर्जन कर दे रहे हो, तो स्मार्ट सिटी मान लीजिए जो है जैसे बाकी सिटी वैसे स्मार्ट सिटी है, स्मार्ट सिटी मान लीजिए इसको जोड़ा जाए तो एक महीने में कितना कार्बन का उत्सर्जन कर देता है, तो उस तरीके से आपको तो वो उसका क्या क्या आएगा, फुटप्रिंट है।
ठीक, वो फुटप्रिंट कहलाता है, कार्बन फुटप्रिंट पूरा हो गया। ठीक, कई सारे देखिए वैल्यू एडिशन छोटे छोटे टॉपिक्स ये जो होते हैं डेफिनेशन, इनको याद होना चाहिए आपको, ताकि वहाँ पे क्या होगा कि आपसे आप रटा रटा तो आएगा नहीं, तो आपको अगर बेसिक क्लियर होंगे तो आप जो भी क्वेश्चन पूछा है उससे डिराइव कर सकते हो आंसर को, ठीक। और उसके लिए बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो कार्बन फुटप्रिंट जो स्मार्ट सिटी का है उसको कम करना है, और चिमनी जो है ये सोलर नेचुरल चिमनी इफेक्ट होगा, high efficient single chamber pyrolysis, pyrolysis मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अगला जो हमारा देखिए टॉपिक है सिंपल सा है, Large Area Certification. मैंने आपसे पूछा था कि सर्टिफिकेशन किस चीज़ का हो रहा है, तो सर्टिफिकेशन, अच्छा अभी जो है वो कल जो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि लीडरशिप क्या होती है असली, मतलब क्या आपके हिसाब से क्या होनी चाहिए, कई लोगों ने बहुत अच्छे जवाब दिए हैं और वो लोग बहुत अच्छा कि कोई भी इसमें गलत नहीं था, सारा अच्छा है। मेरा देखिए यहाँ पे ये है कि असली लीडर वो होता है जो अपने सपने नहीं, अपने जिनको लीड कर रहा है या फिर जो जनता है उसके सपनों को साकार करने में अपना जीवन लगा देता है, वो असली लीडर होता है, ठीक। मेरे हिसाब से ये आपका जो है वो भी अच्छा है, पॉइंट्स आप लिख सकते हो। देखिए Large Area Certification जो आपका स्कीम है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एरिया जो है चौदह हज़ार चार सौ इक्यानवे एक हेक्टेयर का आपका कार निकोबार और नॉन कौरी ग्रुप जो आइलैंड है अंडमान निकोबार यूनियन टेरिटरी में, यहाँ पे ये एरिया बना सर्टिफाई कर दिया गया है। अभी भी आपको गुत्थी सॉल्व नहीं हुई ना कि किस चीज़ का सर्टिफिकेशन है। यहाँ पे देखिए जो ऑर्गेनिक जो खेती होती है उसका सर्टिफिकेशन दे देना है। अभी क्या होता था कि आपका जैसे एक परंपरागत कृषि जो प्रोग्राम है हमारा, ठीक, ट्रेडिशनल वाला, उसमें क्या होता था कि दो तीन साल तक आप कार्य करो, ऑर्गेनिक खेती करना चाहो उसको पहले बदलो, उसमें फर्टिलाइज़र मत डालो ज़्यादा, मतलब पड़ेंगे नहीं फर्टिलाइज़र, फिर उसको, फिर उसके बाद सर्टिफिकेशन होता था, फिर कहा जाता था अच्छा ठीक है ऑर्गेनिक खेती हो गया, अब ऑर्गेनिक मतलब खेती कर रहे हो, हम सर्टिफाई कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है कि जो लोग ऑलरेडी इन सब चीज़ों को जो स्टैंडर्ड से फॉलो कर रहे हैं तो यार उनको दो तीन साल के लिए क्यों रोका हुआ है आपने? आप उनको तुरंत, आपको अगर लग रहा है कि हाँ बिल्कुल सही है तो तुरंत उनको ऑर्गेनिक जो है खेती वाला सर्टिफिकेशन दे दो। यही स्कीम है, Large Area Certification किससे संबंधित है, ऑर्गेनिक उससे संबंधित है। और फिर जो है वो अपना काम चालू करें एज ए जो है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जो है बेचना वेचना सारा सारा चालू करें। तो ये लार्ज जो है कंटेजियस कंटिगुअस टेरिटरी बनाई गई है अंडमान निकोबार के बाहर, निकोबार में। अब देखो मैप उठाओ और इसको देखो अंडमान निकोबार को क्या क्या कौन से हैं, जैसे नॉन कवरी हो गया आपका, कौन कौन से यहाँ पे वॉल्केनो है, कौन सा एक्सटिंक्ट है, कौन सा भी जो है जिंदा है, डॉर्मेंट है लेकिन ठीक, और कौन सा जो है टेन डिग्री इसको कौन कौन से आइलैंड्स को वो करता है, डिवाइड करता है, ये सारी चीज़ें देखो, मैप उठाओ। ऑक्सफोर्ड की जो है इंडिया की मैप बुक और ओरिएंट ब्लैक स्वान जो है वो वर्ल्ड की मैप बुक, ये ले लो, बहुत ज़रूरी है। मैप बुक में मार्क करके रोज़ देखा करो, ईजी रहता है, याद भी रहता है। अब देखिए, ये पहला कॉन्टिगुअस टेरिटरी है जिसको ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन दिया गया है। और जो स्कीम है ये Large Area Certification scheme, ये किस बड़े सिस्टम प्रोग्राम के अंतर्गत आती है? Participatory guarantee system certification programme के अंतर्गत आती है। इसको हम पीजीएस इंडिया भी बोलते हैं, ठीक। Large Area Certification scheme के बारे में अगर जानना चाहे तो आपका डिपार्टमेंट ऑफ agriculture की है, सीधी सी बात है। परंपरागत कृषि विकास योजना जो है उसकी एक फ्लैगशिप स्कीम के अंतर्गत क्विक सर्टिफिकेशन, जल्दी सर्टिफिकेशन हो जाए आपका Large Area Certification, ताकि जो है मतलब किस चीज़ का ऑर्गेनिक खेती हो रही है, ताकि उनके पोटेंशियल एरियाज जो, जो लोग ऑलरेडी, ऑलरेडी कर रहे हैं उस चीज़ को, उनको क्यों आप दो तीन साल लगाओ, ठीक। मार्केट करने के लिए ऑर्गेनिक सर्टिफाइड प्रोडक्ट उनको तुरंत दे दो, अगर वो वाकई में कर रहे हैं उसको, उसका एक बार सत्यापन उनका वेरिफिकेशन करा लीजिए आप, कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है। और इसमें एल ए सी जो है आपका लैंड, ये area certification, Large Area Certification, इसमें क्या हर विलेज में होता है और ये एक क्लस्टर की तरह माना था। इसमें जितने भी फार्मर्स हैं वो अपने फार्मल जो भी उनकी फार्म लैंड है या फिर लाइव स्टॉक है, वो स्टैंडर्ड्स अगर वो पूरे कर रहे हैं तो उनको वेरीफाई सत्यापित कर, कर दिया जाएगा, ठीक। और जो है विदाउट मतलब उनको कई कन्वर्जन पीरियड और उन सब में नहीं, दो तीन साल नहीं वेस्ट होगा, तुरंत एनुअल बेसिस पे होता है, एनुअल वेरिफिकेशन भी होगा, फिर से उसको रिन्यू कर दिया जाएगा। परंपरागत कृषि विकास योजना क्या है, 2015 में लागू हुई थी। ये सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट यानी कि मृदा का जो स्वास्थ्य का जो प्रबंधन है उसका एक कंपोनेंट है। और ये national mission on sustainable agriculture important है काफ़ी, राष्ट्रीय मिशन ऑन सतत जो कृषि है उसका भी एक पार्ट है ये, ठीक। तो देखो सबसे ऊपर ये है, इसके अंदर सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट है, उसके अंदर जो है परंपरागत कृषि विकास योजना है। अच्छा, भारत का सबसे पहला ऑर्गेनिक स्टेट जो है कौन है? सिक्किम है, ध्यान रखना, याद ही होगा, इतना बहुत ज़्यादा इसके ऊपर चर्चा हुई थी। ये अब ये जो परंपरागत कृषि विकास योजना है ये प्रमोट करता है ऑर्गेनिक फार्मिंग को, ठीक, ऑर्गेनिक विलेज बना के पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम के अंतर्गत, और विद द हेल्प जो है प्रकार ये आपके परंपरागत कृषि विकास योजना की हेल्प की वजह से गवर्नमेंट क्या उद्देश्य है इसका, क्या सपोर्ट करना चाहती है, क्या प्रमोट करना चाहती है। पहली बात तो हो गई जैविक कृषि करना चाहती है यानी कि ऑर्गेनिक खेती, और उसके बाद जो है उर्वरक और कृषि रसायनों पर निर्भरता में कमी, यानी ज़्यादा फर्टिलाइजर agriculture केमिकल मत डालो, इसमें रिडक्शन करो। सॉइल हेल्थ जो है उसमें इंक्रीज करे, ठीक, सॉइल हेल्थ को इम्प्रूव करो, और जो यील्ड है, जो आपकी प्रोडक्टिविटी है, ठीक, प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन में क्या फ़र्क होता है पता है? प्रोडक्शन उत्पादन और प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता, उत्पादकता में क्या फ़र्क है? प्रोडक्शन मतलब मान लीजिए कोई एक एरिया है, उसमें से आपने 10 किलो जो है आपने वो प्रोडक्शन किया, उत्पादन किया, आलू किया, ठीक, तो ये जो है हो गया प्रोडक्शन। लेकिन और, लेकिन अगर प्रोडक्टिविटी में आप जाओगे तो उस पर वो ये देखेगा कि भैया दस किलो उसने किया, कितने एरिया में किया, ठीक। मान लीजिए अगर ये एरिया इतना बढ़ा दें घटा दें, तो अगर कम एरिया में कि दस किलो किया तो अच्छी बात है, प्रोडक्टिविटी बढ़ाई है, हाई यील्ड है, ठीक है ना। और एक चीज़ और भी है कि आपने इसमें टाइम का भी फैक्टर लगा सकते हो कि हो, हो सकता है ये आपने एक साल में इसको दस किलो किया और यहाँ पे अगर आपने एक तिमाही में किया है, तीन महीने में, चार महीने में किया है, तो ज़्यादा अच्छी प्रोडक्टिविटी है। तो ये प्रोडक्टिविटी जो है एक तरीके से रेट को दर्शाता है कि कितने कितने जगह में कितने समय में आपने क्या चीज़, उतनी ही चीज़ करी। तो प्रोडक्शन तो एक नंबर होता है, प्रोडक्टिविटी एक रेट होता है, दर होती है, ठीक है। तो ये चीज़ है। पैदावार में बढ़ते समय मृदा स्वास्थ्य में जो है सुधार करना, यील्ड बढ़ाना, पैदावार बढ़ाना, और ऑर्गेनिक जो फूड है thus produce will be linked with modern marketing tool. मतलब मार्केट वार्केट देखो अच्छे जगह मॉल वॉल में बिके या ये जरूरी है। तो देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कौन बनेगा ias को। अगला जो सेक्शन है हमारा रोज का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसको बोलते हैं हम लोग कौन बनेगा ias पीसीएस। इसमें सिर्फ हम लोग पढ़ते नहीं किस तरीके से, क्योंकि हमें आखिरी में एग्जाम में आके बैठ के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो हम अभी से इसकी कोशिश करते हैं, क्योंकि कई लोग को पढ़ तो लेते हैं, वो पढ़ते रहते हैं, वो टेस्ट नहीं लगाते हैं। तो जब टेस्ट लगाओ नहीं तो उससे पहले सुधार कैसे करोगे अपनी गलतियाँ, सीधे आके क्या एग्जाम में गलतियाँ करनी है क्या? तो इसीलिए यहाँ पे हम बताते हैं किस तरीके से क्या ट्रिक, क्या चीज़ों के ध्यान देते हुए क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पे श्रमिक स्मृति दिवस, यानी कि वर्कर, EPFO के लिए इंपॉर्टेंट है, वर्कर मेमोरियल डे जो है उससे संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही हैं। देखिए वर्कर मेमोरियल डे ये उनतीस अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है साल, गलत है ये स्टेटमेंट क्योंकि ये जो है अट्ठाईस अप्रैल को होता है, ठीक। अगर ये दो स्टेटमेंट आप पढ़ते तो आपको लगता है यार ये इन दोनों से कोई एक सही है, हालांकि अगर आपको पता है तो आपको ये ये देखिए ये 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 तीनों कट गए, सिर्फ बी ऑप्शन यहाँ पे बचा, क्योंकि पहला वाला ऑप्शन है नहीं इसमें, तो एलिमिनेट हो जाएगा, पहला वाला स्टेटमेंट है नहीं। इंटरनेशनल मतलब जो लोग मर गए या फिर इंजर्ड हो गए काम करते हुए वर्कर्स, उनकी याद में मनाया जाता है। और ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है साथ में किसके, आईटीयूसी यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन, ठीक है ना, ट्रेड व्यापार संघ जो कन्फेडरेशन है उसके साथ में मिलके ये 28 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे से वर्कर मेमोरियल डे बनाया जाता है, ठीक। ये उन लोग की याद में जो लोग की जान चली गई, इंजर्ड हो गए या डिसेबल हो गए, दिव्यांग बन गए काम करते हुए। और 2021 की थीम क्या है? Health and safety is fundamental workers right, मतलब एक मूल अधिकार है वर्कर का हेल्थ और सेफ्टी। और आप लोग बता दूं कि लेबर रिफॉर्म जो इतने भी कोड आए हैं ना, ये ऑक्यूपेशनल हेल्थ सेफ्टी, ये सारे मैंने only current affair जिस पे आप ये रोज सुबह देखते हो, इस पे पूरे ये सारे जो है प्लेलिस्ट बनी हुई है लेबर लॉ की, इंडस्ट्रियल रिलेशंस की, आप जाके इन सबको देख सकते हैं, ठीक। तो आज यहीं पे हम लोग का जो है सेशन खत्म होता है। बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे सीखी, चाहे वो geography से हो, चाहे अर्थक्वेक की तो आज ऑपरेशन ही कर डाला हम लोगों ने। कल वाला जो आप लोगों ने जवाब दिए थे लीडरशिप वाला, मैंने उसका भी शूट आउट मतलब शाउट आउट दिया है, कई लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे आंसर लिखे हैं, ठीक।
और जो है कई सारे हम लोग ने टॉपिक भी यहाँ पे देखे, इंटरनेशनल रिलेशन भी देखा। ठीक, अगर आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक बटन को तोड़ डालिए और उसके बाद जो है शेयर और बाकी लोग तक भी पहुँचाइए। सब्सक्राइब तो करिए ही करिए ताकि आपको NOTIFICATION तुरंत मिल जाए। और आप लोग को अगर हमारे साथ जुड़ना है Paid Group में तो आप लोग UPSC का जो है 2021 का और EPFO का 2020 का जो है कंप्लीट Paid Group भी चल रहा है और टेस्ट सीरीज़ का Paid Group भी चल रहा है। आपको इन नंबर्स पे कॉल करना है eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। देखिए कोविड है लेकिन ऐसा नहीं कि एग्ज़ाम होंगे नहीं, एग्ज़ाम होंगे, टाइम भले ही लग सकता है लेकिन एग्ज़ाम होंगे जरूर। और एग्ज़ाम नहीं होंगे यार तो हम जॉब कैसे पाएंगे। तो बिल्कुल भी निरंकुश होने की ज़रूरत नहीं है, लगातार पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। ठीक, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा, सीधी सी बात है। और कल हम लोग फिर से मुलाकात होगी हम लोग की सुबह छः बजे, और तब तक ले आप लोग से लेता हूँ मैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।